नमस्कार दोस्तों, हम इस वीडियो में कंप्लीट बायोलॉजी पढ़ने वाले हैं जो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाती है, जैसे कि NDA, CDS, AFCAT and other competitive exam. तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। Let's get start. तो दोस्तों आज हम क्या-क्या देखने वाले हैं? तो दोस्तों आज हम difference between plant cell and animal cell, उसके न, उसके बाद हम क्रोमोसोम और फिर number of chromosome in different organism देखने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आता है plant cell. दोस्तों plant cell मतलब क्या होता है? Plant cell का डिफरेंस बिटवीन देखने हैं हम देखने वाले हैं और animal cell का। तो plant cell are larger in size, animal cell are generally smaller in size. दो-, दोस्तों सेकंड पॉइंट है cell wall present and made up of cellulose and chitin, cell wall absent, plastid present, plastid absent, centrosome absent, centrosome present, vacuoles are large in size and vacuoles are in small in size. दोस्तों ये हुआ तो difference between plant cell and animal cell. तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं हम क्रोमोसोम की। Chromosome is a thread like structure found in the nucleus. दोस्तों इसका मतलब क्रोमोसोम एक थ्रेड जैसा होता है, रस्सी जैसा, मतलब रस्सी से भी खूब बहुत बारीक होता है, उसे हम क्रोमोसोम कहते हैं। और वो कैसा होता है दोस्तों, वो राउंडेड शेप, अ, इसमें होता है, राउंडेड, अ, शेप में होता है। दोस्तों it become visible during cell division. दोस्तों ये हमें कब दिखता है? तो दोस्तों ये हमें सेल डिवीजन के तब, अ, अ, ड्यूरिंग में वही उस पीरियड में ही दिखता है। दोस्तों each chromosome is made up of two chromatid join together at point centromere. दोस्तों क्रोमोसोम में पी आर्म, क्यू आर्म और सेंट्रोमर ऐसे पार्ट होते हैं। तो दोस्तों जो दो क्रोमोसोम होता है मेडअप ऑफ वो कैसे होता है, टू क्रोमेटिड से बनाता होता है, उसे हम सेंट्रोमर कहते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं bead like structure found on chromosome is called gene. दोस्तों जीन मतलब क्या होता है? जीन मतलब ये होता है the offspring from character from transfer होते हैं one generation to next generation, उसे हम जीन कहते हैं। दोस्तों जीन ये हमारा एक पार्ट है। तो दोस्तों अब बात करते हैं जीन कैसे बनता है। तो जीन दोस्तों डीएनए से बनता है, वो एक जेनेटिक इन्फॉर्मेशन का काम करता है दोस्तों जनरेशन टू जनरेशन में। और दोस्तों उसी के साथ एक, अ, सम वायरस होता है, RNA is genetic material is called retrovirus, उसे हम राइटोवायरस कहते हैं। दोस्तों प्रोकैरियोटिक, अ, में, प्रोकैरियोटिक सेल में there is only one chromosome like bacteria and virus. Bacteria जैसा हो सकता है या वायरस जैसा है, वो सिर्फ प्रोकैरियोट में वन ही होता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों हम यू दोस्तों अब बात करते हैं यूकैरियोटिक सेल की। Eukaryotic cell possess many chromosome. A particular kind of species have definite number of chromosome in their cell. दोस्तों इसका मतलब क्या होता है, तो पॉसेस ऑफ मेनी क्रोमोसोम होते हैं, पर्टिकुलर स्पीसीज होते हैं और उसमें definite number of chromosome in their cell होते हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है 46 पेयर्स ऑफ, अ, क्रोमोसोम्स होते हैं, थर्ड मेन 23 पेयर्स होती है।
Twenty three number of chromosomes होते हैं। दोस्तों उसका मतलब ये होता है which are in pair known as diploid, उसे हम डिप्लॉइड कहते हैं। और दोस्तों the set of unpaired chromosome is called haploid कहते हैं। दोस्तों जो सेट में नहीं होते वो अनपेयर्ड होते तो उसे हम दोस्तों हैप्लॉइड कहते हैं। दोस्तों gametes have haploid to set of chromosome. तो दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं number of chromosome in different organism, मतलब दोस्तों ऑर्गेनिज्म में कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आते हैं हमारा नंबर ऑफ क्रोमोसोम का पार्ट आता है तो दोस्तों पिजन। दोस्तों पिजन में 40 पेयर होते हैं। दोस्तों पिजन में 40 पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम के। फिर आता है दोस्तों डॉग, तो डॉग में 39 पेयर्स होते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों हॉर्स में 32 पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम के। फिर दोस्तों आता है ह्यूमन। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है हम बचपन से पढ़ते आए हैं ह्यूमन में कितने पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। तो दोस्तों उसमें ह्यूमन में 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। और दोस्तों 46 नंबर ऑफ ये होते हैं, टोटल टू पेयर्स, टू ये होते हैं, तो टोटल मिला के 46 ये होते हैं पेयर्स होते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं वीट की। तो दोस्तों वीट में 21 पेयर होते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं हम कैट की। तो दोस्तों कैट में नंबर ऑफ क्रोमोसोम 19 पेयर होते हैं। दोस्तों 19 पेयर होते हैं इन कैट में। अब बात करते हैं दोस्तों हम फ्रॉग की। तो दोस्तों फ्रॉग में नंबर ऑफ क्रोमोसोम 13 पेयर होते हैं। फिर दोस्तों बात करते हैं टोमेटो की। टोमेटो टोमेटो में 12 नंबर ऑफ क्रोमोसोम पेयर्स होते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं ओनियन की। तो दोस्तों ओनियन में 8 नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं पी में। तो दोस्तों पी में सेवन पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम की। तो दोस्तों I hope और दोस्तों आप सभी के वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और दोस्तों आपकी एनी क्यूरी होगी तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो।